हेलो दोस्तों, नमस्कार, मेरा नाम है आकाश और आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है Kahani Crime Ki चैनल पर। उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज की कहानी एक किताब की है, मगर ये कोई आम किताब नहीं बल्कि बहुत खास किताब है। ज़्यादातर हम में से सभी लोगों ने कभी ना कभी कोई ना कोई किताब ज़रूर पढ़ी होगी, मगर क्या आपने कभी एक ऐसी किताब के बारे में सुना है जिसे शैतान की सबसे बड़ी किताब कहा जाता है? एक ऐसी किताब जिसे कागज़ पर नहीं बल्कि जानवर की खाल पर लिखा गया हो। एक ऐसी किताब जो इतनी बड़ी और इतनी भारी है कि उठाने के लिए कम से कम दो लोगों की ज़रूरत पड़े। एक ऐसी किताब जो आज 800 साल बाद भी रहस्य बनी हुई है। एक ऐसी किताब जो जिसके पास भी गई उसे बर्बाद कर दिया। और सबसे अनोखी और मशहूर चीज़ जो इस किताब के बारे में कही गई वो ये कि इस किताब को सिर्फ एक रात में ही लिखा गया है। और मैं ये कोई हवा हवाई बात नहीं कर रहा, बल्कि ये किताब आज भी इस दुनिया में मौजूद है। कई बार तो इस किताब को दुनिया का आठवां अजूबा तक घोषित करने की बात कही गई। कई साइंटिस्ट भी इस किताब के ऊपर शोध कर चुके हैं। वैज्ञानिकों ने इस किताब के बारे में क्या-क्या परीक्षण किए और क्या-क्या बताया, ये मैं आपको आगे कहानी में बताऊंगा। मगर पहले ये जानते हैं कि आखिर ये किताब है क्या। तो आप सभी लोग द होली Bible के नाम से ज़रूर वाकिफ होंगे, जो कि ईसाई धर्म का एक पवित्र ग्रंथ है। मगर इस किताब का जो नाम है वो है The Devil's Bible, यानी शैतान की किताब। ये किताब पूरी दुनिया में एक नाम से और मशहूर है और वो नाम है Codex Gigas. इस किताब में 310 पन्ने हैं जो कि जानवर की खाल से बने हुए हैं, जिसके लिए लगभग 160 गधों के चमड़ों का इस्तेमाल हुआ है। कहते हैं कि इस किताब में पहले 320 पन्ने हुआ करते थे, मगर आज सिर्फ 310 ही बचे हैं। उन बाकी के 10 पन्नों में क्या था और उन पन्नों को किसने और क्यों हटाया, ये अभी भी एक रहस्य है। ये किताब 36 इंच लंबी, 20 इंच चौड़ी और 8.7 इंच मोटी है और इस किताब का कुल जो वजन है वो है लगभग 75 किलो। तो अब सवाल ये आता है कि अगर ये किताब शैतान की किताब है तो ये क्यों लिखी गई, कब लिखी गई और किसने लिखा, और आखिर इस किताब का जन्म हुआ कैसे? तो इस किताब के जन्म के पीछे की जो कहानी है वो ये है कि आज से लगभग 800 साल पहले 13वीं सदी की शुरुआत में एक सन्यासी हुआ करता था, उसका नाम था हरमन, और वो पोडलाजिके की एक मठ में रहा करता था। वो दौर राजा महाराजाओं का था और ये मठ Bohemia साम्राज्य के अंदर आता था। आज ये साम्राज्य तो खैर नहीं रहा, मगर ये जगह चेक रिपब्लिक नाम के एक देश में पड़ती है। एक बार उस सन्यासी ने मठ की मान मर्यादा, नियम और कानूनों का उल्लंघन कर दिया, जो कि उसे नहीं करना चाहिए था, जिसकी वजह से उस मठ और मठ के सभी सन्यासियों की चारों तरफ बदनामी होने लगी। जब ये बात उस मठ के सबसे बड़े पादरी तक पहुंची, जो इस मठ की भलाई के लिए सभी बड़े फैसले लेते थे, तो उन्होंने इसकी जांच करवाई। उस जांच में हरमन दोषी पाया गया। उसके बाद उसे सबके सामने पेश किया गया और इस गलती के लिए उसे मौत की सजा सुनाई गई और सजा के तौर पर उसे जिंदा दीवार में चुनवा देने का हुक्म दिया गया। हरमन को जैसे ही ये सजा मिली, वो मुख्य पादरी के पैरों में गिरकर फूट फूट कर रोने लगा और अपनी गलती की माफी मांगने लगा, मगर उसकी एक भी बात नहीं सुनी गई। फिर अपनी जान बचाने के लिए उसने मुख्य पादरी से एक नामुमकिन चीज कही।
उसने कहा कि उसे अपनी गलती का एहसास है, मगर अगर उसे अपनी गलती सुधारने का एक मौका दिया जाए तो वो एक ऐसी किताब लिखेगा जो आज तक इस दुनिया में कभी नहीं लिखी गई। ये किताब पूरी मानव जाति की भलाई करेगी और ये किताब पूरे मठ को भी गौरवान्वित करेगी और इस पूरी किताब को लिखने का काम वो सिर्फ एक रात में पूरी कर लेगा। जैसे ही ये बात उस मठ के मुख्य लोगों ने सुनी, सभी एक दूसरे से फुसफुसाने लगे कि ये क्या बोल रहा है, ऐसा करना तो बिल्कुल नामुमकिन है। खैर, उसके बाद सभी से राय विचार करने के बाद उस मठ का मुख्य पादरी हरमन से कहता है कि ठीक है, हम तुम्हें एक मौका देते हैं। अगर तुमने ये किताब एक रात में पूरी कर दी तो कल सुबह तुम्हारी मौत की सजा को माफ कर दिया जाएगा और तुम्हारी जान बख्श दी जाएगी। इसके बाद हरमन ने किताब लिखना शुरू किया और वो पूरा मन लगाकर ये काम करने लगा। धीरे धीरे वक्त बीतता गया और जब आधी रात हो गई तो उसे एहसास हुआ कि ये नामुमकिन है कि वो इस किताब को सुबह होने तक पूरी कर ले, और पूरी नहीं कर पाया तो सुबह उसकी मौत तय थी। अब उसे कोई रास्ता नहीं सूझ रहा था। उसके पास सिर्फ दो ही ऑप्शन थे, या तो वो ये किताब सुबह होने तक पूरी कर ले और सजा से बच जाए, जो कि नामुमकिन था, या फिर सुबह अपनी मौत के लिए तैयार रहे। इसी उधेड़ बुन में कुछ वक्त और बीत गया और अब उसके पास बहुत ही कम वक्त बचा था। उसके बाद उसने एक ऐसा काम किया जो कि शायद वो नहीं करता तो इस किताब का जन्म नहीं होता। आमतौर पर जब एक इंसान किसी मुसीबत में होता है तो वो अपने भगवान, अल्लाह या ईश्वर को याद करता है, मगर उस सन्यासी ने इसकी बजाय शैतानों के देवता Lucifer को याद किया और आधी रात के बाद एक विशेष पूजा प्रार्थना की। उस प्रार्थना में उसने शैतान के देवता Lucifer का आवाहन किया और प्रार्थना के जरिए उसे अपने पास बुलाया। क्योंकि हरमन एक पहुंचा हुआ सन्यासी था, मठ में रहता था, तो उसे कोई दिक्कत नहीं हुई और शैतान तुरंत उसके सामने आ गया। उसके बाद हरमन शैतान से कहता है कि वो इस किताब को सुबह तक पूरी करने में उसकी मदद करे। तो शैतान बोला कि मैं सुबह तक तुम्हारी इस किताब को पूरा तो करवा दूंगा, मगर मुझे इसके बदले में क्या मिलेगा? सन्यासी बोला कि मेरे पास तो तुम्हें देने के लिए अभी कुछ है नहीं। तो शैतान बोला कि एक चीज़ तुम मुझे दे सकते हो और वो है तुम्हारी आत्मा। हरमन के पास कोई और चारा था नहीं, तो वो अपनी आत्मा शैतान को बेचने के लिए तैयार हो गया और इसके बदले में शैतान को सुबह होने तक उसकी ये किताब पूरी करनी थी। दोनों के बीच ये समझौता तय हो गया। उसके बाद वो रात बीतती है और सुबह जब वो सन्यासी उठता है तो उसके सामने 310 पन्नों की गधे की खाल पर लिखी हुई ये किताब रखी थी। हरमन ये देखकर बहुत खुश हो जाता है। फिर जब सुबह उस मठ के अधिकारी वहां पहुंचे तो वो भी इतनी बड़ी किताब को देखकर दंग रह गए। मगर जब उन्होंने इस किताब को खोला तो इसके पहले ही पन्ने पर एक शैतान की तस्वीर थी। उस शैतान का शरीर तो इंसान जैसा था, मगर उसका मुंह बिल्कुल राक्षस जैसा था। उसकी दो जुबान थी, जिसका मतलब है कि शैतान अपने फायदे के लिए कभी भी अपनी बात बदल सकता है। उसके हाथ और पैर में सिर्फ चार ही उंगलियां थी और उस शैतान ने अरमाइन से बना एक कपड़ा भी पहन रखा था जो कि रॉयल्टी का प्रतीक है, और ऐसे कपड़े सिर्फ शाही लोग ही पहन सकते हैं। तो हो ना हो ये तस्वीर शैतान के देवता Lucifer की ही थी। इस किताब को लिखने और उसकी शिल्पकारी के लिए लाल, पीले, नीले, हरे और गोल्डन रंग का भी इस्तेमाल हुआ था।
उसके अलावा इस किताब में एक शाही सिटी या स्वर्ग या जन्नत की भी तस्वीर थी। सूरज, चांद और सितारे भी थे और एक ऐसा ग्रह भी था जिसके चारों तरफ सिर्फ समंदर है। उस किताब में पूरी Bible लिखी हुई थी, प्राचीन इतिहास का भी जिक्र था और शैतान को बुलाने, उसकी पूजा करने, टोना टोटका, काला जादू और इलाज के अलग-अलग तरीकों का भी जिक्र था। यह किताब लैटिन भाषा में लिखी हुई थी, मगर कहीं-कहीं पर इसमें हिब्रू, ग्रीक और सैल्विक भाषा का भी इस्तेमाल हुआ था। पर कुल मिलाकर इस किताब में शैतान की पूजा करने और शैतान को अच्छा दिखाने की कोशिश की गई थी। इन्हीं सब वजहों के कारण इस किताब का नाम The Devil's Bible यानी शैतान की किताब रख दिया गया और Codex Gigas भी। दरअसल Codex Gigas एक लैटिन शब्द है जिसका मतलब होता है बहुत बड़ी किताब, और आज भी ये किताब मध्यकालीन युग में लिखी जाने वाली दुनिया की सबसे बड़ी हस्तलिपि यानी हाथ से लिखी हुई किताब है। तो समझौते के हिसाब से शैतान ने अपना काम पूरा कर दिया और उसके बाद शैतान ने सन्यासी की आत्मा को अपने कब्जे में ले लिया। उस वक्त से लेकर आज तक इस शैतानी किताब ने बहुत लंबा सफर तय किया और ये जिसके हाथ भी लगी उसका कभी भला नहीं हुआ। उसके साथ कोई ना कोई गड़बड़ जरूर हुई और इसकी शुरुआत उसी मठ से शुरू हो गई। देखते ही देखते इस किताब के चर्चे पूरी दुनिया में फैल गए कि कैसे सिर्फ एक रात में ही इस किताब को लिखा गया है। मगर उस मठ में जिसने भी इस किताब को पढ़ने की कोशिश की उसका दिमागी संतुलन बिगड़ने लगा। कई सन्यासियों ने तो ये तक बताया कि जब वो उस किताब को पढ़ने बैठे तो उसके अक्षर हवा में तैरते हुए नजर आए। उसके बाद इस मठ की माली हालत धीरे-धीरे खराब होती गई तो कुछ पैसे आ जाए इसके लिए उस मठ ने वो किताब Sadlec में एक दूसरी मठ को बेच दिया। जैसे ही ये किताब वहां पहुंची उस मठ में एक भयंकर महामारी फैली जिसकी वजह से हजारों लोगों की मौत हो गई। इसके बाद उस किताब को वहां से हटाकर एक लाइब्रेरी में रख दिया गया। फिर साल पंद्रह सौ चौरानवे में ये किताब प्राग के सम्राट Rudolf II को एक गिफ्ट के तौर पर दी गई क्योंकि उन्हें दुनिया के नायाब चीज़ों को रखने का शौक था। इस किताब ने राजा को भी नहीं बख्शा और कुछ वक्त के बाद ही राजा के जितने भी सपोर्टर थे सभी ने अपना हाथ पीछे खींच लिया, जिसकी वजह से रुडोल्फ सेकंड को सत्ता से हाथ धोना पड़ा। उसके बाद एक लड़ाई के दौरान सोलह सौ अड़तालीस में स्वीडिश सेना ने इस किताब को वहां से लूट लिया और अपने साथ स्वीडन ले गए और फिर इसे वहां की महारानी क्वीन क्रिस्टीना के सामने पेश किया गया। कहते हैं कि ये किताब उन्हें इतनी पसंद आई कि उन्होंने इसे अपनी पसंदीदा किताबों की लिस्ट में पहले नंबर पर शामिल कर लिया। मगर इसके सिर्फ छह साल बाद ही उन्हें भी सत्ता गंवानी पड़ी और वो स्वीडन को छोड़ के रोम चली गई। वो अपने साथ उन सभी पसंदीदा किताबों को ले गई, मगर जो उनकी सबसे पसंदीदा किताब थी The Devil's Bible, वो उसे एक सवाल के साथ वहीं छोड़ गई। और वो सवाल ये था कि क्या वो अपनी पसंदीदा किताब को ऐसे भूलकर जा सकती हैं या फिर उन्होंने इसे जानबूझकर छोड़ दिया। इसका जवाब किसी के पास नहीं था।
क्वीन क्रिस्टीना के जाने के बाद इस शैतानी किताब को स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम की एक नेशनल लाइब्रेरी में रख दिया गया। 7 मई सोलह को इस लाइब्रेरी में एक भयंकर आग लगी। उस आग में 24,500 किताबें और 1,400 हस्तलिपियां जलकर खाक हो गई, मगर ये किताब किसी तरह से बच गई। कहते हैं कि वहां पर काम करने वाले एक आदमी ने इस किताब को आग से बचाने के लिए खिड़की से ऊपर से नीचे फेंक दिया था। खैर, इसके बाद किसी तरह इसे संभाल कर रखा गया और साल 1878 में नए साल के मौके पर इस किताब को स्वीडन की नई नेशनल लाइब्रेरी में शिफ्ट कर दिया गया, जो कि स्टॉकहोम में है। उसके बाद से लेकर आज तक ये शैतानी किताब Codex Gigas यहीं रखी हुई है। इन 800 सालों में वक्त बदला, लोग बदले, नया ज़माना आया, साइंस ने भी खूब तरक्की की और जब नए समय में इस किताब के चर्चे हुए तो कुछ वैज्ञानिकों ने इस किताब के ऊपर रिसर्च करने का फैसला किया। इस रिसर्च में उन्होंने पाया कि इस किताब का हर अक्षर एक समान है, चाहे आप इस किताब के पहले पेज की पहली लाइन को देखें या फिर आखिरी पेज की आखिरी लाइन, दोनों एक जैसी हैं। ना तो पूरी किताब में लिखने वाले की लिखावट बदली और ना ही स्याही। इस पूरी किताब को एक ही स्याही से लिखा गया है। इस पूरी किताब में एक भी गलती नहीं है और इस किताब में कुछ ऐसी चीज़ें भी लिखी हुई हैं जो आज तक किसी और किताब में कभी नहीं पाई गई। इसी के बाद वैज्ञानिकों ने भी यह माना कि ये कोई आम किताब नहीं है। तो जब पूरी किताब में एक ही स्याही, एक ही जैसी लिखावट का इस्तेमाल हुआ है तो इसका मतलब था कि यह किताब किसी एक इंसान ने ही लिखी है। मगर जब इसके ऊपर और स्टडी की गई तो पता चला कि अगर कोई इंसान इस किताब को आज लिखने बैठे और इसमें जो छोटी छोटी शिल्पकारी की गई है और तस्वीर बनाई गई है उसे बनाए, तो इस किताब को पूरा लिखने में 25 से 30 साल का वक्त लग जाएगा। और अगर मान भी लिया जाए कि किसी एक ही इंसान ने 25-30 साल मेहनत करके इस किताब को पूरा किया होगा, तो इन 25-30 सालों में उसकी उम्र और टाइम के हिसाब से हैंड राइटिंग जरूर चेंज होती। दूसरा कि अगर ये किताब बहुत सारे लोगों ने एक साथ मिलकर लिखी होती तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई बदलाव जरूर होता, पर एक्सपर्ट के हिसाब से इस पूरी किताब में हर एक अक्षर एक समान है। हालांकि वैज्ञानिक शैतान जैसी किसी भी चीज़ पर विश्वास नहीं करते, मगर उन्होंने ये माना कि यह किताब एक ही इंसान ने बहुत कम वक्त में लिखी होगी, जो कि पॉसिबल नहीं है। तो क्या इस किताब के बारे में जो कहानी है वो सच है और इस किताब को खुद एक शैतान ने अपने हाथों से एक ही रात में लिखी है? क्योंकि एक आम इंसान के लिए ऐसा करना नामुमकिन है। इस बात को इसलिए भी नकारा नहीं जा सकता और झूठा और मनगढ़ंत नहीं कहा जा सकता, क्योंकि ये किताब आज भी National Library Of Sweden Stockholm में महफूज रखी हुई है और आज भी लोगों के देखने के लिए मौजूद है। अगर आप लोगों को कभी स्वीडन जाने का मौका मिले तो स्टॉकहोम की उस लाइब्रेरी में ज़रूर जाइएगा और इस किताब को ज़रूर देखिएगा। तो ये थी कहानी दुनिया के सबसे खतरनाक किताब की। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये कहानी पसंद आई होगी। अगर आपको कहानी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि आपको कहानी कैसी लगी और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आप मेरी कोई भी कहानी मिस ना करें और इस चैनल के साथ ऐसे ही जुड़े रहें। मैं आपसे मिलूंगा अगली कहानी में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you very much.